नमस्कार दोस्तों, study iq में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है डॉक्टर महिपाल सिंह राठौड़ और आज इस वीडियो में मैं आपके साथ चर्चा करूंगा पाकिस्तान के Hazara Community के बारे में। 3 जनवरी 2021 को पाकिस्तान के बलूचिस्तान प्रांत के मच्छ शहर में कुछ मजदूरों को जो माइंस में काम करते थे गोलियों से भून दिया गया, उन्हें मार दिया गया ब्लाइंड फोल्ड करके आतंकवादियों के द्वारा। ये नरसंहार क्यों किया गया, इसके पीछे के रीजंस आज हम समझने की कोशिश करेंगे और Hazara Community का क्या स्टेटस है पाकिस्तान में आज और उन्हें क्यों इतना परसिक्यूट किया जाता है, इसके बारे में भी मैं आपको बताऊंगा। तो ये जो जगह थी जहां पर ये मैसेकर हुआ है, this is near Quetta city, लगभग 60 किलोमीटर क्वेटा से दूर है। क्वेटा जो है वो कैपिटल है बलूचिस्तान प्रांत का। बलूचिस्तान पाकिस्तान का सबसे बड़ा प्रोविंस है एरिया वाइज। अगर आप मुझसे सोशल मीडिया पर जुड़ना चाहते हैं तो मुझे ट्विटर, फेसबुक या इंस्टाग्राम पर महिपाल राठौड़ हैंडल पर फॉलो कर सकते हैं और मेरे टेलीग्राम चैनल पर आपको मेरे सभी लेक्चर्स के पीडीएफ डाउनलोड करने को मिल जाएंगे। studyIQ का स्मार्ट कोर्स UPSC exam की प्रिपरेशन के लिए अवेलेबल है। इस कोर्स की मदद से आप घर बैठे IAS exam की तैयारी कर सकते हैं without going to any city. किसी मेट्रो शहर में आपको शिफ्ट होने की आवश्यकता नहीं है, आपको रहने खाने पीने पर लाखों रुपए खर्च करने की आवश्यकता नहीं है, आप अपने घर के कंफर्ट में बैठकर इस exam की तैयारी कर सकते हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए आप हमारी वेबसाइट studyiq.com को विजिट कीजिए। 3 जनवरी 2021 को पाकिस्तान में नए साल की शुरुआत में ही Hazara Community, शिया Hazara Community के 11 सदस्यों को मार दिया गया। उन्हें पहले किडनैप किया गया था और उसके बाद उन्हें ब्लाइंड फोल्ड करके, यानी उनकी आंखों पर पट्टी बांधकर उन्हें गोली मार दी गई। तो ये अटैक हुआ है मच कोलफील्ड में, जो 50-60 किलोमीटर दूर है बलूचिस्तान के कैपिटल क्वेटा से। तो ये मच में कोल माइंस है, यहाँ पर कोल माइनिंग होती है। बलूचिस्तान प्रांत पूरा ही काफ़ी बड़े रिजर्व्स के साथ, मिनरल रिजर्व्स के साथ पाकिस्तान के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट एरिया है। अगर आप पाकिस्तान का मैप देखें तो आप यहाँ पर चार बड़े एडमिनिस्ट्रेटिव डिविजन्स को पाएंगे। तो पाकिस्तान के चार बड़े प्रोविंसेस हैं, प्रांत हैं, बलूचिस्तान, सिंध, पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा। उसके अलावा एक फेडरली एडमिनिस्ट्रेट टेरिटरी है, इस्लामाबाद कैपिटल, केंद्रीय सरकार द्वारा एडमिनिस्ट्रेट किया जाता है। और जो डिस्प्यूटेड पार्ट है कश्मीर रीजन का, उसको पाकिस्तान एक अलग से ऑटोनॉमस स्टेट के रूप में एडमिनिस्टर करता है। तो चार बड़े प्रोविंसेस जो हैं, इनमें बलूचिस्तान एरिया वाइज सबसे बड़ा है, लेकिन आबादी के हिसाब से ये सबसे छोटा है। इतने बड़े प्रांत की आबादी हार्डली 1 करोड़ 25 लाख है, तो सवा करोड़ से भी कम आबादी वाला ये क्षेत्र मिनरल्स में बहुत ही रिच है। लेकिन फिर भी इसी प्रांत से आप सबसे ज़्यादा हिंसा की खबरें सुनेंगे, abductions, murder, execution, specially religious minorities का। तो अभी जो ये अटैक हुआ था, इसमें हज़ारा शिया कम्युनिटी के ये वर्कर्स थे जो माइंस में मजदूरी करते थे, इन्हें किडनैप किया गया और फिर उन्हें ब्लाइंड फोल्ड करके उनके हाथ उनके कमर के पीछे बांध के उन्हें गोली मार दी गई, एग्जीक्यूशन स्टाइल।
इस हत्याकांड के बाद पाकिस्तान के नेताओं ने, specially prime minister Imran Khan ने इस पर दुख जताया, इसकी निंदा करी और ये भी कहा कि जल्द से जल्द न्याय दिलवाया जाएगा इन्हें। लेकिन सवाल ये उठता है कि इतने दशकों से पाकिस्तान की Hazara Community के खिलाफ इतनी हिंसा हो क्यों रही है, उसके पीछे रीज़न क्या है? तो एक सबसे बड़ा हिस्टोरिकल रीज़न ये है कि ये लोग सेंट्रल एशियन एथनिसिटी के हैं, तो ये तो ये दिखते अलग हैं, और दूसरा ये शिया इस्लाम को फॉलो करते हैं। तो हज़ारा जो कि इनका एक कम्युनिटी का नाम है, ये शिया इस्लाम को फॉलो करते हैं और क्योंकि इनके फेशियल फीचर्स भी आसानी से अलग देखे जा सकते हैं, आप देख सकते हैं कि ये सेंट्रल एशियन लोगों से इनकी शक्ल मैच करती है, तो ये मंगोल और सेंट्रल एशियन डिसेंट इनका है। ऐसा माना जाता है कि चंगेज़ खान और उसके बाद जो मंगोल आर्मीज थी उनके साथ ये सैनिक थे, या फिर जो उनके साथ जो कैंप चलता था उसके लोग थे, जिसमें हज़ार लोग हुआ करते थे, तो वो जगह जगह पर सेटल हो गए और ये उन्हीं के सोल्जर्स के आज डिसेंडेंट्स हैं जिन्होंने अफगानिस्तान और इस पूरे एशिया, साउथ एशिया रीजन को इन्वेड किया था। तो ये ओरिजिनली मंगोल या सेंट्रल एशिया के लोगों से ज़्यादा क्लोज हैं अगर आप देखें जेनेटिक स्टडीज़ के बेसिस पर। कुछ जेनेटिक स्टडीज़ इनमें जो हुई हैं उन्होंने ये पाया कि जो ताजिक जीन्स हैं, ताजिकिस्तान वाला एरिया है, वहाँ से इनका क्लोज कनेक्शन है despite their distance being thousands of kilometres. तो इन हज़ारा कम्युनिटीज़ ने सोलहवीं और सत्रहवीं शताब्दी में इस्लाम को अपना लिया, शिया इस्लाम को अपनाया और ये आज भी इसी को फॉलो कर रहे हैं। हज़ाराज का पहला मेंशन हमें हिस्ट्री में मिलता है बाबरनामा में। तो बाबर ने जो अपनी ऑटोबायोग्राफी लिखी थी उसमें उसने लिखा था कि हज़ाराज जो हैं हज़ाराजात रीजन में पाए जाते हैं। ये हज़ाराजात एरिया कौन सा है? आज सेंट्रल अफगानिस्तान का जो एरिया है that is called Hazarajat. Hazaras इस एरिया में सबसे पहले रहते थे, तो मेनली ये एटीन सेंचुरी नाइनटीन सेंचुरी तक अफगानिस्तान में ही रहते थे। आज का जो बलूचिस्तान एरिया है पाकिस्तान में, वहाँ पर ये इनकी पॉपुलेशन इतनी नहीं थी, mainly they were living in Afghanistan. आज भी अफगानिस्तान में बहुत सारे हज़ाराज रहते हैं, लेकिन नाइनटीन सेंचुरी में इनके खिलाफ अत्याचार होने लगे। दो अफगान रूलर्स दोस्त मोहम्मद खान और अब्दुल रहमान खान के शासन के दौरान इन पर बहुत सारे अत्याचार हुए और इन्हीं अत्याचारों से बचने के लिए कई हज़ारा आज का जो बलूचिस्तान वाला एरिया है वहाँ की तरफ भाग गए, यानी कि ये अपने अफगानिस्तान के होमलैंड से क्वेटा और बलूचिस्तान वाले एरियाज में जाकर बसने लग गए, वहाँ पर जाकर ये रहने लग गए। तो धीरे धीरे हज़ारा पॉपुलेशन इस ब्रिटिश रूल्ड इंडिया में, जो बलूचिस्तान जिसमें आता था ब्रिटिश इंडिया में, उसमें जाकर रहने लग गई। तो वहाँ पर उन्हें लगा कि अब वहाँ पर हमारा कोई प्रोसिक्यूशन नहीं होगा क्योंकि यहाँ तो ब्रिटिश रूल है। लेकिन धीरे धीरे ट्वेंटी सेंचुरी में ये देखा गया कि इनके खिलाफ सोशियो इकोनॉमिक डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है, यानी कि अफगानिस्तान की तरह इनको कोई मार नहीं रहा था यहाँ पर, लेकिन इनके खिलाफ डिस्क्रिमिनेशन होता था, इन्हें नौकरियाँ नहीं दी जाती थी, इनके साथ कोई बिजनेस नहीं करता था। तो इस तरह का सोशियो इकोनॉमिक डिस्क्रिमिनेशन इनके साथ लोकल पॉपुलेशन ने कंटिन्यू रखा। 1979 में अफगानिस्तान पर सोवियत यूनियन का हमला होता है और उसके बाद जो हजाराज हैं वो दो राइवल पॉलिटिकल फैक्शंस में बट गए।
जो थोड़े पढ़े लिखे हज़ारास थे, सेक्युलर इंटेलेक्चुअल हज़ारास थे, वो नेशनलिस्ट थे और वो क्वेटा में उनका मेन बेस था। और दूसरी जो इस्लामिक पार्टीज थी उनका जो बेस था वो हज़ाराजात रीजन में था, अफगानिस्तान में। तो इन दोनों के बीच में, ये राइवल फैक्शंस के बीच में कम्युनिटी एक तरह से ट्रैप हो गई। हालांकि Hazara Community की एक बात बहुत अच्छी है कि यहाँ पर बहुत सारे लोग अच्छे पढ़े लिखे हैं और उनमें से कई लोग विदेशों में जाकर बस चुके हैं। तो आप यूएसए, ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड जैसे देशों में देखेंगे तो वहाँ पर एक बहुत बड़ी Hazara Community, एक्सपैट कम्युनिटी रहती है। तो हज़ाराज आज दुनिया भर में बहुत देशों में रह रहे हैं और वो ज़्यादातर सब अच्छे जॉब्स में हैं, they are very good doctors, engineers etcetera. लेकिन जो अफगानिस्तान और पाकिस्तान में पॉपुलेशंस हैं उनके साथ आज भी ये डिस्क्रिमिनेशन देखा जा रहा है। अब हम फिर से नाइन्टीज़ वाले अफगानिस्तान के टाइम पर आ जाते हैं। तो मैंने आपको बताया कि दो हिस्सों में हज़ाराज बढ़ चुके थे और धीरे धीरे जब अफगानिस्तान में सिविल वॉर आ गया नाइन्टीज़ में, जब सोवियत यूनियन जा चुका था, तो तालिबान उस पूरे सिनेरियो में आता है। तालिबान ने काबुल को कैप्चर कर लिया 96 में और फिर हज़ाराज ने नॉर्दर्न अलायंस ज्वाइन कर ली। तो नॉर्दर्न अलायंस ज्वाइन करके वो तालिबान से लड़ रहे थे, लेकिन अल्टीमेटली सिविल वॉर में तालिबान की जीत होती है। और अगर आपको इसके बारे में डिटेल जानना है तो आप मेरा लेक्चर देख सकते हैं, मैंने अफगानिस्तान पर एक डिटेल्ड वीडियो बनाया है। तो 98 में हज़ाराजात रीजन तालिबान के कब्जे में आता है और यहाँ पर इन्होंने बहुत सारे हज़ाराज का मैसेकर किया। It was a genocide of the Hazaras by the Taliban. तो तालिबान में उस वक्त मोस्टली एथनिक पश्तून फाइटर्स थे, उन्होंने हज़ाराज के साथ बहुत एट्रोसिटीज़ कमिट करी। इनफैक्ट जो बामियान में फेमस बुद्धा स्टैचूज थे उनको ब्लास्ट करके जब 2001 में तोड़ा गया था तो उन ब्लास्ट करने के लिए जो मजदूरों का इस्तेमाल किया गया था वो सारा फोर्स्ड लेबर भी हज़ाराज ही थे। तो ये आप देखिए इनकी कितनी बदकिस्मती है कि जो रीजन इनका ओरिजिनली सेंटर हुआ करता था, इनका गढ़ था, वहाँ पर ही इन्हें अपनी कल्चरल हेरिटेज को डिस्ट्रॉय करने के लिए लगा दिया गया। लेकिन तालिबान के जाने के बाद भी अफगानिस्तान में अभी भी हज़ाराज के साथ परसिक्यूशन होता है। जितने भी आइसिस, आइसिल, तालिबान वाले फाइटर ग्रुप्स हैं, ये अब अभी भी हज़ाराज को टारगेट करते हैं अफगानिस्तान में। इनफैक्ट कंटिन्यूसली इनकी रैलीज पर ब्लास्ट होते हैं और कई लोग इनकी कम्युनिटी के मारे जाते हैं। फाइनली 2020 में जाकर तालिबान ने Hazara Community के साथ बातचीत शुरू करी, क्योंकि ऐसी उम्मीद थी कि तालिबान मेन स्ट्रीम पॉलिटिक्स में आएगा, तो जब आप सरकार बनाएंगे, मेन स्ट्रीम पॉलिटिक्स में आएंगे, तो ऑब्वियसली आपको देश के हर सेक्ट को, हर संगठन को साथ लेकर चलना पड़ेगा। तो जब यूएस तालिबान टॉक्स चल रही थी उस समय हज़ाराज के साथ भी इन्होंने एक आउटरीच किया था, लेकिन उसका कुछ ज़्यादा नतीजा नहीं निकला। अभी नवंबर दिसंबर के महीने तक भी तालिबान शिया Hazara Community को टारगेट कर रहा था। ये दिसंबर और नवंबर 2020 की न्यूज़ है। अब आते हैं पाकिस्तान में हज़ाराज के कंडीशन के ऊपर। तो क्वेटा शहर जो बलूचिस्तान का कैपिटल है उसमें लगभग 6 लाख हज़ाराज रहते हैं। और ये ऐसा नहीं है कि शहर के हर एरिया में रह रहे हैं, इनके अपने एरिया हैं जो अलग बने हुए हैं। जब ये भागकर अफगानिस्तान से यहाँ पर आए थे तब इनको एक अलग ही एनक्लेव में बसाया गया और आज भी क्वेटा शहर के दोनों तरफ दो बड़े-बड़े एनक्लेव्स हैं जहाँ पर ये रहते हैं।
इनके एरियाज के चारों तरफ ऊंची ऊंची दीवारें बनी हुई है, बार्ब वायर लगे हुए हैं और इनके एरिया में आने जाने के लिए चेक पोस्ट है। तो it is like a city within a city. Hazaras Quetta शहर के बीच में ना आसानी से जा सकते हैं, घुल मिल सकते हैं, ना बिजनेसेस चला सकते हैं, ना ही उनके बच्चे वहाँ दूसरे एरियाज में स्कूल में जा सकते हैं। तो क्वेटा में एक तरह से घेटो बना हुआ है, Hazara Community का एक बहुत बड़ा घेटो है। तो जहाँ पर ये छः लाख इनकी आबादी है, वहाँ पर भी ये अपने ही शहर में, इतने बड़े शहर में बाकी के देश से, बाकी के शहर से कट ऑफ हो रखे हैं। अब पाकिस्तान सरकार वैसे ये कहती है कि ये सारे मेजर्स उनकी सिक्योरिटी के लिए लिए गए हैं, लेकिन सच्चाई ये है कि इन सिक्योरिटी रिस्ट्रिक्शंस के बहाने हज़ारास को बाहर आने से रोका जा रहा है। और एक प्रॉब्लम अब और हो गई है कि पाकिस्तान में पिछले कई सालों से जो सुन्नी इस्लामिस्ट हार्डलाइन ग्रुप्स हैं वो मेन स्ट्रीम होते जा रहे हैं और इलेक्शंस में आ रहे हैं। 2013 और 2018 के इलेक्शंस में ये देखा गया था कि कई हार्ड लाइनर्स चुनाव लड़े थे। हालांकि 2013-18 दोनों में उनकी हार हुई थी, लेकिन चुनाव लड़ रहे हैं, अगर 10 सीट भी जीत जाते हैं तो इनका ये मेन स्ट्रीम होना बहुत ही नुकसानदायक होगा माइनॉरिटीज़, शियाज और या फिर अहमदिया कम्युनिटी के लिए। ये हार्ड लाइनर्स लगातार पाकिस्तान की आबादी को हज़ारा, शियाज और अन्य माइनॉरिटीज़ के खिलाफ भड़काते रहते हैं और इसका नतीजा ये है कि आज क्वेटा जैसे शहर में लाखों की आबादी होने के बावजूद हज़ारा शहर के दूसरे हिस्सों में नहीं जा सकते। अगर जाएंगे तो उन्हें ये भी नहीं मालूम कि क्या वो ज़िंदा वापस लौट कर आएंगे या नहीं। और 2010 से ऑलमोस्ट एक हज़ार हज़ाराज को मारा जा चुका है, उनकी कब्रगाहें पूरी भरी हुई हैं। अब पाकिस्तान का जो National Commission on Human Rights है उसका ये एस्टिमेट है कि 2000 Hazaras have been killed in targeted attacks since 2004। तो ये तो उनका ऑफिशियल स्टैटिस्टिक है, यानी कि पाकिस्तान की सरकार का जो ह्यूमन राइट्स कमीशन है उसका एस्टिमेट है कि 2000 हज़ारास को मारा जा चुका है 2004 से। और इसके पीछे मेन रीज़न एक ये भी है कि इनके फेशियल फीचर्स बिल्कुल अलग होते हैं, तो इनकी पहचान करना काफ़ी आसान है। और क्योंकि इनके सेंट्रल एशियन फेशियल फीचर्स हैं तो इनको टारगेट करके इनको इनको कत्ल कर दिया जाता है या फिर इनके एरियाज़ में बॉम्ब से या फिर सुसाइड अटैक से हमला किया जाता है, particularly in and around Quetta city. और जब से पिछले तीन चार सालों में तहरीक लब्बैक पाकिस्तान, मिल्ली मुस्लिम लीग और अहले सुन्नत वल जमात जैसी हार्ड लाइनर पार्टीज़ के नेता चुनाव लड़ रहे हैं, तब से ये समस्या और बढ़ती जा रही है। हालांकि थैंकफुली अभी तक ये लोग चुनाव इतनी बड़ी संख्या में जीतते नहीं है, पाकिस्तान की जनता इनको हरा देती है चुनावों में, लेकिन फिर भी ये बार बार चुनाव लड़ रहे हैं तो कभी ना कभी तो जीतेंगे और कहीं ना कहीं तो जीतेंगे और कुछ सीट तो लेकर आएंगे ही। तो जितना ज़्यादा ये मेन स्ट्रीम होते जाएंगे राइट विंग हार्ड लाइनर्स, उतना पाकिस्तान के लिए, माइनॉरिटी कम्युनिटीज़ के लिए पाकिस्तान में मुश्किलें बढ़ती जाएगी। अब बलूचिस्तान की प्रॉब्लम दो हैं, एक तो ये कि तालिबान शिया मुस्लिम्स को टारगेट करते हैं और दूसरा वहाँ पर नेशनलिस्ट ग्रुप्स हैं, बलोच लिबरल, बलोच नेशनलिस्ट ग्रुप्स हैं जो लिबरेशन चाहते हैं, जो पाकिस्तान से आज़ादी चाहते हैं। तो एक तो उनके भी अटैक्स वहाँ पर चलते रहते हैं और दूसरा ये तालिबान शिया मुस्लिम्स को भी टारगेट करता रहता है। और अभी रिसेंटली जब से सीपैक के प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं तो लगातार वहाँ पर सीपैक में जो चाइनीज़ वर्कर्स काम कर रहे हैं उनके खिलाफ भी हमले हो रहे हैं। दिसंबर 2020 में कुछ गनमैन ने सात सोल्जर्स को मार दिया था हरनई डिस्ट्रिक्ट में। तो यानी पाकिस्तान की आर्मी पर भी वहां अटैक हो रहा है, पाकिस्तान की माइनॉरिटीज़ पर भी अटैक हो रहा है, लेकिन अटैक करने वाले दोनों ग्रुप्स अलग अलग हैं।
अब इस अटैक के पीछे अभी कौन है? आईसिस, इस्लामिक स्टेट ने इस हमले की जिम्मेदारी ली थी अगले ही दिन, और आईसिस इतना अब एडवांस हो गया है कि वो टेलीग्राम पर इंफॉर्मेशन डालता है, क्योंकि अब उनकी कई सारी वेबसाइट्स ब्लॉक कर दी गई हैं सरकारों द्वारा, तो अब वो टेलीग्राम का यूज़ करके टेलीग्राम पर उन्होंने ये न्यूज़ दी कि हमने ये हमला करवाया। वैसे कई सिक्योरिटी एनालिस्ट का कहना है कि इस हमले के पीछे लश्कर जहांगवी का भी हाथ है। लश्कर जहांगवी एक पुराना ऑर्गेनाइजेशन है पाकिस्तान का, जो सुन्नी हार्डलाइन ग्रुप है, उसको पाकिस्तान सरकार ने भी बैन कर रखा है और इन्होंने पहले भी कई बार Hazara Community को टारगेट किया है। लेकिन पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान का हिंट भारत की तरफ था कि यह हमला शायद हमारे पड़ोसी ने करवाया है सेक्टेरियन टेररिज्म को बढ़ावा देने के लिए। इनके अनुसार तो जो भी पाकिस्तान में नेगेटिव होता है वो सब भारत ही करवाता है, तो इस तरह का हिंट इन्होंने अपने एक ट्वीट में दिया था। अब इस घटना के बाद, इस किलिंग के बाद रिएक्शन क्या था Hazara Community का? तो Hazara Community के लोगों ने सबसे पहले प्रोटेस्ट करना शुरू किया। वो जो लाशें हैं उनको लेकर एक हाईवे पर बैठ गए, उन्होंने हाईवे ब्लॉक कर दिया क्वेटा में और ये कहा कि पाकिस्तान की सरकार इन लोगों के खिलाफ एक्शन ले, वरना हम इनको दफनाएंगे नहीं। तो ये एक बहुत ही बड़ा प्रोटेस्ट बन गया। यहाँ पर हज़ारों की संख्या में लोग थे, ये इन मृत लोगों के शरीर को लेकर, ताबूत को लेकर बैठ गए और कहा कि हम इन लोगों को तभी दफनाएंगे जब पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान खुद हमसे मिलने आते हैं और हमारी बात सुनते हैं। तो ये प्रोटेस्ट धीरे धीरे बड़ा होता गया और इतनी ठंड पड़ रही है इस वक्त, वहाँ टेम्परेचर ऑलमोस्ट फ्रीजिंग है, उस फ्रीजिंग टेम्परेचर में भी ये प्रोटेस्ट कर रहे थे। इस प्रोटेस्ट साइट पर एक हफ्ते तक ये लोग बने रहे, लेकिन इनकी जो बातचीत है वो लगातार सात दिनों तक सरकार के नुमाइंदों के साथ बेनतीजा रही। पूरे पाकिस्तान में अन्य कई शहरों में शियाज ने प्रोटेस्ट किया इस मैसेकर के खिलाफ। अब जब ये प्रोटेस्ट हो रहे थे तो इमरान खान को काफ़ी क्रिटिसाइज़ किया गया। 2018 से पहले जब इमरान खान पावर में नहीं थे, ऑपोजिशन में थे, तब ये बार बार सरकार की आलोचना करते थे कि सरकार Hazara Community के खिलाफ अटैक्स रोकने के लिए कुछ नहीं करती। जब भी हज़ारास को मारा जाता है तो कोई बड़ा मंत्री, प्रधानमंत्री, कोई क्वेटा नहीं जाता, कोई उन लोगों से बातचीत नहीं करता, कोई उनके साथ बैठकर उनके दुख दर्द नहीं बांटता। तो ये बार बार इमरान खान उठाते थे ये मुद्दा चुनाव के पहले। लेकिन अब जब इमरान खान की बारी आई तो इमरान खान ने कहा कि मुझे कोई ब्लैकमेल नहीं कर सकता कि मैं क्वेटा जाऊं, क्योंकि ये लोग कह रहे थे कि जब तक इमरान खान नहीं आते तब तक हम दफनाएंगे नहीं इनको। तो इमरान खान के कहना है कि ये कोई बात नहीं हो गई, आप अपने जो परिजन हैं उनको आप दफनाइए, उनको प्रॉपर बैरियल दीजिए, उसके बाद हम बातचीत करेंगे, हम आपको जस्टिस दिलाएंगे, लेकिन आप इस तरह से मुझे ब्लैकमेल नहीं कर सकते कि मैं क्वेटा आऊँ तभी लाशों को दफनाया जाएगा। फाइनली आठ जनवरी को जो इनकी बातचीत थी सरकार के साथ Hazara Community की, वो एक फाइनल मुकाम पर पहुंची। पाकिस्तान गवर्नमेंट ने इनको अश्योर किया कि जो भी अटैकर्स हैं उन्हें तुरंत अरेस्ट किया जाएगा, जो मारे गए लोग हैं उनके परिवारों को कंपेंसेट किया जाएगा, Hazara Community की सिक्योरिटी के लिए कुछ स्टेप्स उठाए जाएंगे और एक हाई लेवल कमीशन बनेगा जिसमें बलूचिस्तान के होम मिनिस्टर शामिल होंगे और उसमें पिछले बाईस सालों में जितने भी Hazara Community पे अटैक हुए हैं उन सब की जांच करी जाएगी। केवल इस अटैक की नहीं बल्कि बाईस सालों के सारे अटैक्स की जांच करी जाएगी और इसके बाद जाकर इन्होंने अपने मृत लोगों को दफनाया 9 जनवरी को। तो वह एक हफ्ते तक ये प्रोटेस्ट लगातार चलता रहा और इनका जो बैरियल था उसमें 4000 लोग शामिल हुए। लेकिन अब देखना ये होगा कि क्या पाकिस्तान सरकार अपने वादे पर खरी उतरती है। आने वाले 3-4 महीनों में हमें मालूम चल जाएगा कि हज़ारा की सिक्योरिटी सिचुएशन इंप्रूव हुई या नहीं, क्योंकि ऑलमोस्ट हर महीने हज़ारास के खिलाफ इस तरह के अटैक्स होते रहते हैं। With that I would like to end this lecture. Thank you very much for watching this. Have a great day.